देश की रक्षा और सुरक्षा से जुड़े बड़े सेन्य अधिकारियों और वैज्ञानिकों पर अपने देश की गुप्त योजनाओ और जानकारियों को दूसरे देशों के साथ साज़ा करने के आरोप लगते रहते हैं कई बार ये आरोप सही भी होते हैं कई बार ये सरकारों की साज़िश का हिस्सा होते हैं यानि इन पर लगाए गए आरोप जूटे होते हैं जिन पर देश की खूफिया या गुप्त जानकारी दूसरे देशों के साथ साज़ा करने के आरोप लगते हैं उन पर देश द्रोह के मुकद में चलते हैं और उने सालों जिल में बंद रखने की सजा दे दी जाती है रूस ने भी अपने प्रमुख रूसी वैग्यानिकों में से एक अनातोली मासलो पर हाल के वर्षों में राज द्रोह या देश द्रोह का आरोप लगाया है और इस हाइपरसोनिक मिसाइल वैग्यानिक को देश द्रो के आरोप में 14 साल की सजा सुना दी है 77 वर्षिय मासलो और कुछ अन्य लोगों ने हाइपरसोनिक मिसाइलों के डिवलक्मेंट में सैधान्तिक कारे किया था उन्होंने एर डिफेंस सिस्टम के जरिये धौनिक स्पीड से 10 गुना तक पे लोड ले जाने में सक्षम अत्याधुनिक हतियारों के लिए काम किया था रूस ने मासलो पर रूस के हाइपरसोनिक मिसाइल प्रोग्राम से जुड़ा टॉप सीक्रेट डाटा जर्मनी के साथ शेयर करने का आरोप लगाया था उसी संस्थान के दो अन्य व्यग्यानी अलेकजंडर सिपल्यूक और वालेरी जोगित सेव को भी 2022 में देशद्रो के आरोप में गरफतार किया गया था जो मुकदने की प्रतिक्षा कर रहे हैं ये दोनों वैग्यानिक भी हाइपरसोनिक्स के विशशग्य हैं देश्द्रो और जासुसी के मामलों में लोगों को बचाने में माहिर एक एस्सोसेशन पेरवी ओटेल के वकील गयवगेनी स्मिर्नो ने कहा कि तीनों वैग्यानिकों के खिलाफ आरोप लगभग समान थे उनके मुताबिक इन तीनों पर ही एक अंतराश्य समेलन में भाग लेने के दोरान राज्य की गुप्त मानी जाने वाली जानकारी लीग करने का आरोप है यदि मासलों के खिलाफ दोश सिध होते हैं तो ये कानून का घोर उलंगन है उनके मुझे यकीन है कि मासलों अपने उपर लगाए गये करत्यों के दोशी नहीं है और वो रूसी अधिकारियों की नीतियों का शिकार है वकील ने कहा कि वैग्यानिकों का उत्पिड़न रूसी अधिकारियों का एक राजनितिक कदम है इसके जरीए वे यह दिखाना चाहते हैं कि दुनिया भर की खूफिया एजेंसियां रूसी हत्यारों के रहस्यों को चुराने की कोशिश कर रही है वकील स्मिर्णों ने ये भी कहा कि वैग्यानिकों पर जो आरोप लगे हैं जिन चीजों को गुप्त या रहस्यों से बताया जा रहा है वो वास्तों में खुले तोर पर प्रकाशुक थे और किसी के लिए भी उपलब थे इस मामले में रूसी मीडिया ने मास्तों के वकील का हवालत देते हुए कहा कि वैग्यानिक ने अदालत को अंतिव संबोधन में कहा कि उन्होंने अपना पूरा जीवन विज्ञान को समर्पित कर दिया है और अपने देश को दोखा देने का कभी सपना नहीं देखा था बचाओ पक्ष ने कहा कि मास्तों को साल की शुरुवात में दिल का दोरा पड़ा था और लंबी जेल की सजा मौत की सजा के बराबर होगी आपको बता दे कि इस से पहले पिछले महीने इसी शित्र के एकानि वैग्यानिक अलेक्जेंडर कुरानो को साथ साल की जेल हुई थी एक रूसी अख़वार ने कहा कि मासलों के खलाफ गवाही देने के बदले कुरानो को कम सजा दी गई है झाल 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 झाल